और देखिए यहां पर मंदीर में पूजा और यहां मान जी के मंदीर और अभी जश्ट थावे मंदीर से हम लोग आए हैं पूजा करके गारी की पूजा हो रही थी और यह हमारी गारी न्यू और यहां मंदीर से आके यह हमारी हन्मान जी की मंदीर है उसमें पूजार कुछ आप लोग पूछ रहे थे जो गिफ्ट मिला है ऐसा कुछ कोई बात नहीं है मजबूरी में कोई साथ नहीं देता है में कोई साथ नहीं देता है आप लोग किसी को याद मत केजिए कुए कोई साथ नहीं देगा उस होता है यह देखिए उपर वाला यह भागान साथ रहना चाहिए और यह माप साथ रहना चाहिए वाकी साथ रहना चाहिए यहां बड़ा गारी नहीं हो आप लोग को कैसा लगा देख रहे इतना अच्छा लग रहा है कहा हम लोग आप लोग जान सकते था वे थाना है यहां पूरा यहां मंदीर है कितना प्याड़ा लग रहा है मंदीर तो बजरंगली की जाए और कुछ बोले तो हम लोग यहां पर रुके हैं मंदीर मुझे तो बहुत कुछे रुके हैं आप लोग ऐसे ही प्यार बनाए रहे है माई मनीशा पर और कुछ नहीं चाहिए जो मेरा है वो आप सबका है अगर मैं आगे बढ़ूंगी तो अपना ही बिहार का नाम रोशन होगा होगा कुछ इब बिहारी सौ पर भारी एक बिहारी सौ पर भारी बिहारी से कभी पंगा नहीं रहे अच्छा माही अच्छी हम सब पर भारी तुम पर तो सबसे जादे देखिया मुझे कैसे कैसे बोल रही है चल मुझे भी दिखा तुम उतना सुन्दर नहीं दिख रहे हैं इसलिए नहीं दिखा इधर देखो तो आदेखिया जे यह कभी सूट नहीं पेहनती है आज पेला के लाए क्योंकि मुझे सूट ऐसे अच्छा पसंद नहीं होता कुछ लोग कोमेंट कर रहे हैं जो आप लोग जीन्स पहन के पुजा कर लेती हैं तो पता हैं बचपन से जब मैं डांस नहीं भी करती थी तभी भी मेरे मामी पापा मुझे जीन्स ही पहनाते थे प्रोते बेटा सूट सलवार नहीं पहना है क्योंकि बेटा के तरह रखी थी इस बज़े से हम लोग शुरू से सिर्फ जीन्स और लहेंगा आप लोग के लिए हम लोग सूट पहन कहा हैं और कप्रा हम लोग भाई मेरा मर्द इसलिए और कप्रा नहीं पहनती हूं बस सूट जो भी होना चाहिए और आपको लहेंगा अक्सर मिलते रहेगा बाकी कुछी तो चलिए बाई बाई